हेलो, जब भी तुम्हारा हौसला आसमान तक जाएगा, जब भी तुम्हारा हौसला आसमान तक जाएगा, याद रखना कोई ना कोई तुम्हारे पंख काटने जरूर आएगा। आपका कमेंट आ रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए पहले मैं कुछ मतलब की बात कर लेता हूँ, फिर आगे बढ़ेंगे। हाँ? चलिए मतलब की बात करते हैं। इसके पहले क्या क्या पढ़ा था? इकाई अंक जब सिंपल वाले नंबर दिए हों तब ये हम लोगों ने पढ़ लिया था ना। जैसे अगर मैं एक छोटा सा क्वेश्चन पूछूं, तीस नौ सौ दस, देख लीजिए यही है ना, इसका घात अगर उन्नीस सौ छियानवे है का इकाई अंक क्या होगा? बताओ क्या होगा इसका इकाई अंक क्या होगा? ऑप्शन है फोर होगा, वन होगा, टू होगा या थ्री होगा। बताओ। ये क्वेश्चन है जो बच्चा पीछे क्लास देखा था वो दो सेकंड में कर ले जाएगा, और जो नहीं देखा था वो दो दिन में भी नहीं कर पाएगा। ट्राई करके बताओ। मैंने बहुत ही विशेष ट्रिक से इसको बताया था कि आप इसे देखते झट का पट्ट कर ले जाओगे। आज फैक्टोरियल वाला देखेंगे। फैक्टोरियल वाला क्वेश्चन बहुत कम आता है, लेकिन इंपॉर्टेंट है, कुछ भी छोड़ना नहीं अपनी तरफ से। अर्पित ठीक है, पढ़ लो बच्चा, पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं, कुछ भी पढ़ो लेकिन पढ़ो। इसमें क्या है, लास्ट में जीरो है ना। हम्म, करके देखो फिर मुझे बताना। इकाई अंक जीरो आएगा ना, बिल्कुल सही। इसमें से कोई ऑप्शन सही नहीं है, इकाई अंक शून्य आएगा, क्योंकि जब इसे तुम चार से भाग करोगे 96 को तो जीरो आ जाएगा, तो जीरो का पावर जीरो हमेशा जीरो ही होगा। इसमें से कोई ऑप्शन सही नहीं है, बिल्कुल करेक्ट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग, कोई दिक्कत नहीं है, सब बढ़िया चल रहा है ना? बोल दो एक बार, हट गया हूं मैं सामने से, दिख तो रहा है ना पूरा पूरा? चलो भाई ठीक है, तो ये आप लोग कर लेंगे। अच्छा, अगर इसमें पंद्रह का घात मैं कर दूं तब क्या होगा? हम्म, आ, मान लो कि मैंने इसमें ऐसे कर दिया, इस पे अगर मैंने घात कर दिया वन नाइन नाइन सिक्स, इसमें इकाई अंक क्या आएगा भैया? कल पढ़ाया हूं मैं, इसमें इकाई अंक क्या आएगा? What is the unit digit for this question?
देखिए सब कुछ क्लियर होगा अगर आप रेगुलर आएंगे, रेगुलरिटी बहुत ज़रूरी है। तो कल वाली क्लास आप ज़रूर देख लीजिए। मैं ऊपर पहुंच नहीं रहा हूं इसलिए लिख दे रहा हूं कुछ भी गंदा सा, तो कोई दिक्कत नहीं। ओके, हम्म, ये सब मैं कल पढ़ा चुका हूं। आज घातों में इकाई अंक वाला टॉपिक चलेगा, लेकिन कुछ अलग तरह का क्वेश्चन कुछ अलग होगा। डालो हेडिंग लिखो, इकाई अंक, यूनिट डिजिट, ऐसे लिख लो भैया, इकाई अंक। ओके, क्वेश्चन के टाइप आज अलग होंगे। आ, हम्म, कैसे? कल आपने सिंपल सिंपल नंबर ऐसे देखा था ना, आज जब इनका जोड़ घटाना गुणा भाग हो तब कैसे करोगे? देखो पहले प्लस की स्थिति में देख लेते हैं, फिर माइनस वाला बाद में देखेंगे, ठीक है। हाँ, मैंने टाइप सारे नोट करके लाए हैं यहाँ पे, किस किस टाइप के आज करना है। तो यहाँ पर देखिए, जैसे मान लीजिए कि मैंने क्या बताया था कल, पहले तो ये जानो आप लोग, थोड़ा सा पहले समझ लो। मैंने कहा था कि आधार में इकाई अंक, सूत्र लिख लो भैया पहले इस साइड में, यहाँ पे ये फिर से रिपीट कर दे रहा हूं, लिखो आधार में इकाई अंक, आधार में इकाई अंक, इसकी घात क्या रहेगी, जो भी घात रहेगा, घात बटा चार का शेष, यही आंसर होता है, ये फार्मूला लगता है, ठीक है। लास्ट में मैंने शेष लिखा है, थोड़ा हमें लगता है निकल गया बाहर ना, यहाँ पे शेष है, ठीक है, थोड़ा छोटा कर लो, का शेष, ओके, ये फार्मूला है। तो अगर मैं छोटा सा क्वेश्चन ये दिया तो आप लोगों ने कर ही लिया। इसमें एक चीज और ध्यान रखना है, अगर इसको चार से भाग करें जीरो आ जाए तो उस पर हमेशा घात चार लगाई जाती है, जीरो को चार से रिप्लेस कर लेते हैं, याद है तुम्हें ना। चलो फिर काहे को देर, देखो 215 इसकी घात है आ, मान लो मेरे भाई 33, ठीक है, और प्लस ए में है 121, इसकी घात सत्रह के योग में इकाई अंक बताओ, के योग में यूनिट डिजिट बताइए, यानी इकाई अंक बताइए। कितने लोग कर लेंगे ये क्वेश्चन? बहुत इंपॉर्टेंट है, इस तरह का क्वेश्चन कितने लोग कर लेंगे बोलो? कर लोगे सभी पक्का? मैं सबका कमेंट देख रहा हूं। रोहित जी कमेंट आपका आ रहा है, अर्पित सिंह आपका भी कमेंट आ रहा है, पारुल सिंह, सौम्या शुक्ला, रंजन आपका भी कमेंट आ रहा है, सबका कमेंट मुझे दिख रहा है। सिंपल है, बहुत ही सिंपल है, एकदम आसान है। देखिए साथियों यहाँ पे समझिए, जो लास्ट का डिजिट है हमें सिर्फ उतने से मतलब होता है, फाइव, इसको फोर से भाग करेंगे थर्टी थ्री को, और इसका लास्ट डिजिट है वन, वन का जो पावर है ये इसको भी फोर से भाग करेंगे, जो शेषफल आएगा मेरे भैया, जब तैंतीस में तुम भाग करोगे चार से, तो ये सबको पता है कि चार अठे बत्तीस, शेषफल एक आएगा, यानी यहां पर फाइव का पावर कितना आएगा वन, और प्लस इसको भाग करोगे यहां भी शेषफल वन ही आएगा। फाइनल में ये पांच और ये एक बराबर छः, आंसर भी छः ही आएगा, बस कुछ नहीं करना है। बोलो कितना आसान था कि नहीं? मॉम डैड ये कह रहे हैं कि हम कर लेंगे, इनका नाम है मॉम डैड। वैसे आप लोग क्लास को शेयर नहीं कर रहे हो, पता नहीं क्यों। ज़्यादा क्लास भी नहीं चली थी फिर भी यूट्यूब नोटिफिकेशन नहीं दिया क्या सबको? कहाँ चले गए सब, कुछ समझ में नहीं आ रहा मुझे। आगे बढ़े, चलिए ठीक है, कोई बात नहीं, बहुत अच्छे, वेरी गुड, वेरी गुड भाई। देखो यहाँ पे समझो आप, ये हो गया फाइनल। इस तरह का योग वाले में एक और कर लीजिए, फिर हम और आल, मतलब थोड़ा सा नेक्स्ट टाइप में चलेंगे। देखिए सबसे आसान है जोड़ना घटाना, सॉरी जोड़ना गुणा और भाग। घटाना वाला थोड़ा सा झमेला टाइप का है, उसमें थोड़ा दिमाग ज्यादा लगाना पड़ेगा। बाकी जोड़ने में और गुणा वाले में तो एकदम रसमलाई है। हम्म, समझो फिर समझो। आ, इस टाइप का सेकंड क्वेश्चन जैसे मैंने लिखा मान लो 217, इसकी पावर मैंने लिख दिया 37, 137 ले लो, कोई दिक्कत नहीं, और प्लस 319 इसकी घात 543 के योग में इकाई अंक क्या होगा बताओ? के योग में इकाई अंक क्या होगा? पहला ऑप्शन है वन, दूसरा है छः, तीसरा है तीन, चौथा है नॉन ऑफ दीज. जल्दी करें, कृपया जल्दी करें। अश्वनी कुमार, सीता गुप्ता, अर्पिता यादव और एनीवन? अंजलि, निधि कुमारी। देखिए कुछ लोगों के कमेंट्स हाइड हो रहे हैं, उनको मैं शो भी नहीं करूंगा, मुझे दिख रहे हैं, बस आप ये जान लो कि मैं आपको देख रहा हूं बस। चलो अब देखिए आगे समझिए, इसमें बहुत सिंपल है, मुझे पता है इसको ज़्यादा लोग नहीं देखेंगे, बेसिक जीरो लेवल वाले इसको नहीं देखेंगे, भाग जाएंगे, फिर भी मैं पढ़ाऊंगा। इसका हमें लगता है छः आएगा क्या? पारुल बहुत अच्छे, वेरी गुड, पारुल का सही है, ठीक है, कोई बात नहीं मेरे भाई। आओ चलो, स्ट्रीम हेल्थ इसकी क्या हाल चाल है? बेहतर है। तो लास्ट वाला डिजिट लोगे पहले सेवन, और उसके बाद इसके भी लास्ट के दो ही अंक लो, तीनों लगे लेने से कोई मतलब नहीं, लास्ट का दो अंक ले लो बस, चाहे तो तुम एक ही अंक ले लो लास्ट का, ये तो दो ही ले लो, भाग देना आसान रहेगा। इसका लास्ट का अंक नौ है, इसका लास्ट का फोर्टी थ्री। देखो भैया इसको भाग करोगे बाबू जब सैंतीस में चार से तो शेषफल एक आएगा, तुम्हें पता है चार नौ छत्तीस ना, वन शेषफल आएगा, तो बाबू ये सेवन का पावर वन हो जाएगा। इसको भी जब तुम भाग करोगे तो चार से कितना आएगा? आएगा तीन आएगा ना, तो ये हो जाएगा तीन, ये सात, ये नौ नवा इक्यासी नवैया भाई साहब, नौ एक कम नौ, नौ अठे बहत्तर, इनको जोड़ लो इसमें, ये हो जाएगा सात सौ छत्तीस। हमें निकालना है इकाई अंक। देखो इसको जोड़ने की भी जरूरत नहीं थी, आंसर तो हमारा आ गया फिलहाल छः। देखो मेरे भाई मेरे बाबू, इसको पूरा नहीं जोड़ना चाहिए था, कोई मतलब नहीं, हमें ये जोड़ना, इसका इकाई अंक जोड़ना बस। तो नौ सात सोलह जोड़ना भी आसान है, इकाई अंक छः आया, बीबी वाला सही है।
सबको समझ में आ रहा है? मजा आ रही तो सेशन को लाइक भी करो भैया मेरे, फटाफट लाइक करो, देर ना करो, ऐसे टाइम में मजा नहीं आ रही। हम्म सूरज गेमर, ठीक है सूरज, वेरी गुड। तो चलो आगे बढ़ते हैं। आ, ये क्लास इस पे भी बंद करना पड़ेगा, एक सेकेंड रुकना आप लोग, इसको इन्होंने बंद करके रख दिया, मैं क्या बताऊं इनको। आप लोग केवल मुझे टाइम देना, आधा मिनट निवेदन है, मैं कुछ देखना चाहता हूँ, कुछ टेक्निकल इश्यूज हो रहे हैं यहाँ पे, थोड़ा सा रुकना मेरे भाई मेरे बाबू, थोड़ा सा रुकना, थोड़ा सा रुकना मेरे बंधु, थोड़ा सा रुकना। ठीक है बस हो गया, क्योंकि लाइव सेशन जो है अभी दूसरे वाले चैनल पे भी स्टार्ट हुआ था तो वो उसमें कुछ प्रॉब्लम आ रही थी। ठीक है डन। तो इस तरह के सारे क्वेश्चन कर लेंगे, एक बार बोलो यस। ये जोड़ वाले सारे क्वेश्चन कर लोगे सभी, पक्का कर लोगे ना, ऐसे जितने आएंगे? इसी तरह के सेम गुड़ा वाले कर लोगे, अगर इसमें मल्टीपल लगा रहेगा तो यहाँ गुड़ा कर लोगे बस, और क्या करना है। चलो एक आध दो बता ही देता हूं। देखो इसी तरह के सेम टू सेम गुड़ा वाला कर लोगे, मल्टीपल वाला, भाग वाला भी ऐसा ही हो जाएगा, सिर्फ घटाने वाले में थोड़ा लोचा होता है, वो भी मैं बता देगा हूं अभी, सब बता देगा भाई, मैं, मैं सब बता देगा, मैं अब दूसरे भाषा में बोलेगा, समझ रहे हो कि नहीं? नहीं दूसरे भाषा में नहीं बोलेंगे, बोलेंगे हम ऐसे चुप्पे चुप्पे, टेंशन ना लो। चलो भाई काहे को मिट जा रहा है, मेरी पनिया उनिया कहाँ गई सब? दिनेश समझ में आ रहा हो चाचा? सभी कर लोगे? देखो सुनो, इस टाइप में क्वेश्चन नंबर पांच डाल दो, कोड नंबर है ये, लिखो चार सौ अड़तीस, इसकी पावर है दो सौ बत्तीस गुड़ा नौ सौ बीस, इसकी पावर है एक सौ अड़तालीस, ठीक है। में यूनिट डिजिट बताइए, इकाई अंक बताइए, चलो फटाफट बताओ।
जल्दी करो भाई, जल्दी करो। ऑप्शन एक ही बदल दो, यह सात हो जाएगा, यह नौ हो जाएगा, यह छः हो जाएगा, यह नन ऑफ these. बोलिए, आएगा ना, पक्का कर लोगे? देखिए मैं बताता हूँ, समझिए। हमें क्या करना है, इसका लास्ट का अंक लेना है, आठ है, और इसके भी लास्ट के ही अंक लेने हैं, इसको चार से भाग करना है। इसका लास्ट का अंक लेना है, इसका भी लास्ट का अंक लेकर के चार से भाग करना है। भैया इसका जब चार से भाग करोगे तो शेषफल जीरो आएगा बाबू, आठ चौक बत्तीस। हमें सिर्फ शेषफल से मतलब होता है बस, भागफल वागफल से नहीं। इसमें जब तुम भाग करोगे तो इसमें भी शेषफल जीरो आएगा। अरे मेरे यार ये कुछ भी आए लेकिन, लेकिन का, का लेकिन सब जीरो तो हो रहा है, चौपट हो रहा है सब। जब किसी की घात जीरो उरो होती तो क्या होता है? हम्म? किसी भी वेरिएबल या किसी भी नंबर की पावर जीरो होती है तो उसका मान वन होता है चाचा। ये कुछ लोग सब जीरो जीरो करने वाले होंगे, ऐसा नहीं होता है, लेकिन इसकी किस्मत ही खराब है। इसका मान वन हो जाएगा लेकिन ये जीरो हो जाएगा, जीरो का पावर जीरो मतलब जीरो हो जाएगा, कुल मिला के फाइनल में जीरो ही आएगा। क्यों, सही जा रहा है कि नहीं? हम्म, आया समझ में? अर्पित सिंह कुछ समझ में आ रहा है? लिख लीजिए फटाफट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं, जल्दी करें। देखिए कहीं कहीं कभी कभी छोटी मोटी मानवीय त्रुटि हो जाती है तो उसे आप कमेंट जरूर करके बताएं। हमारी भरपूर कोशिश होती है कि ऐसा कहीं ना हो, लेकिन फिर भी हो जाता है तो क्या करेंगे, खुदा को जो मंजूर है वही होता है। मिटाऊं तो ये जोड़ना घटाना, सॉरी जोड़ना और गुणा हो गया, भाग भी ऐसे कर लोगे। मैं घटाना वाला बताता हूं क्योंकि वो थोड़ा सा कठिन है, मतलब अलग है। इसके बाद इंपॉर्टेंट एक फैक्टोरियल वाला है। आप लोग सेशन को लाइक नहीं कर रहे हो, क्यों? क्या चाहिए बताओ, चाहिए क्या आपको? बोलिए ना, क्या चाहिए आपको? तो निवेदन है सेशन को लाइक जरूर करें, आपकी जिम्मेदारी भी है ना, लाइक जरूर करें। अब घटाने वाले में देख लो, जैसे मान लो मैंने इसमें क्वेश्चन नंबर कुछ भी डाल दो, ये कोड है, इस क्वेश्चन से कोई मतलब नहीं, नहीं तो कहो कि ये तो पाँच के बाद आठ लिख रहे हो, आठ के बाद बारह लिख रहे हो, का है कोई इससे नहीं मतलब है। ये है दो सौ बयासी, थोड़ा दूर दूर लिख दो, काहे को सटा रहे हो। आ, इसकी घात छियासी है, माइनस वन नाइन सिक्स इसकी घात फोर्टी टू है। मैं यूनिट डिजिट बताओ, कोई बता लेगा? फटाफट बताओ। पहला ऑप्शन है कि सात होगा, दूसरा है आठ होगा, तीसरा है नौ होगा और अगला ज़ीरो होगा। देखिए यूनिट डिजिट मतलब इकाई अंक, ये शायद मैं इंग्लिश लिख के गलत किया हूं। इकाई अंक बताइए। देखो बहुत सिंपल है मेरे भाई, पहले आपको दो लेना है। 86 को जब तुम फोर से भाग करोगे, भाग करके देख लो शेषफल कितना आएगा, दो आएगा, भाग करके देख लो तो इसकी घात दो आएगा। मैं सीधा सीधा लिखूंगा छह। देखो एक चीज मैं आपको ट्रिक बताया था सिस्टम से, चाहे वैसे बताऊं या ना बताऊं, अगर बेस जीरो वन फाइव सिक्स रहता है तो उसकी घात कुछ भी हो उसका इकाई अंक हमेशा छह आता है। वो सॉरी छह नहीं आता, मतलब वही संख्या आती है जो उसका इकाई अंक रहता है। तो इसका इकाई अंक छह है तो इसका इकाई अंक छह आएगा भी, चाहे कुछ करो चाहे ना करो, लेकिन कर लेता हूं। इसको जब भाग करोगे मेरे भाई चार से तो छह शेषफल आएगा, तो ये छह घात हो जाएगा। ये आपका चार हो गया और ये क्या हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा ना। तो आप इसको छत्तीस से नहीं घटाओगे, हमें इकाई अंक से ही मतलब होता है, तो हम इसको फोर माइनस सिक्स करेंगे, इक्वल आठ आएगा। आप कहोगे कहो गुरुजी ये चार में से छह घटाने पे आठ कब से आने लगा, यही तो कहोगे ना। लेकिन है चाचा लोग, ये कलयुग लगा है, कलयुग में सब कुछ संभव है, वैसे मैथ में भी है। अब देखो लॉजिक समझो कैसे आया, वो तो सब मजाक की बात थी। देखिए पहले तो ये समझिए कि आप लोगों में से काफी सोच रहे होंगे माइनस का दो काहे ना लिखा। तो पहले तो ये समझिए कि इकाई अंक मेरे भाई, मेरे बाबू, मेरे बंधु, मेरे साथी कभी जी माइनस में हो नहीं सकता है। किसी भी संख्या का इकाई अंक कभी निगेटिव नहीं हो सकता है। जैसे मान लीजिए कि मुझे लिखना है ये नंबर, ये चार है, पाँच है, तीन है, दो है, पाँच है, नौ है, और मैं इसका लास्ट का अंक कहूं कि माइनस कर दूं माइनस दो, तो ऐसा होगा क्या? फिर तो ये अलग हो जाएगी ना संख्या, कहेंगे ये तो माइनस दो इसमें घटा रहे हैं। लेकिन अगर इसमें कहूं माइनस नौ कर दूं तो क्या ये इसका भाग रह जाएगा? नहीं ना, यानी इसके इकाई अंक को नौ को हम माइनस में नहीं लिख सकते इस संख्या में, फिर वो अलग हो जाएगी अगर बीच में माइनस लगा दोगे तो। तो किसी भी संख्या का इकाई अंक कभी माइनस हो नहीं सकता है, पहली बात। दूसरी बात समझिए, आठ कैसे आया, इसका मतलब समझिए, मैं सब बता रहा हूं क्लियर। जब ऐसी स्थिति कहीं आती इकाई अंक में छोटी संख्या से बड़ी संख्या घटाना पड़े तो हम उसके आगे एक मान लेते हैं कि ये चौदह है, चौदह में से छह गए आठ, समझ रहे हो? हमेशा एक मान लेते हैं। मानते कैसे हैं, क्यों मानते हैं वो भी समझ लो।
समझ लो सब कैसे होता है, क्यों मानते हैं वो भी समझ लो। देखो मेरे भाई, पहले मतलब समझो, मतलब तुम समझो, सुनो। ये नंबर था ना 282, इसकी घात थी 86, इसको हम लोगों ने हल किया और पाया कि इसका इकाई अंक 4 है। बोलो मिला ना। ये नंबर था 196 और इसका घात 42, इसको हम लोगों ने हल किया, पाया कि इसका इकाई अंक 6 है। अब मत पूछना कि ये 4 और 6 कैसे आया, ये यहां से तुम पा चुके हो, इतना तो पा ही चुके हो ना। तो ये हमने पाया कि 4 है, इसका पाया था कि 6 है, ये है ना। अब ये बताओ, ये संख्या बड़ी है 282 इससे ना, इसकी घात भी बड़ी है, इसका मतलब इसका जो मान आएगा टोटल कुछ भी गुणा करोगे बहुत बड़ी संख्या आएगी, लेकिन लास्ट में 4 आएगा। मैं बोलो आएगा ना। और उसके 4 के पहले कुछ ना कुछ तो रहेगी, गिनती नहीं रहेगी। मान लो एग्जाम्पल के लिए इसके पहले मान लो ऐसे है, ऐसे है, मान लो, मैं मान रहा हूं, रियल में ऐसा है नहीं, तो हम क्या करेंगे भाई साहब, अगर ये 6 नहीं घट रहा, हाँ इसके पहले भी बहुत कुछ होगा, जैसे मान लो इसके पहले ऐसे कुछ है, ऐसे कुछ भी है वन टू ये एग्जाम्पल के लिए समझा रहा हूं बस। तो अगर ये 4 में से नहीं घट रहा मेरे भाई 6, तो पिछवा से उधार लेते हैं ना, पड़ोसन के यहाँ उधार लेते हैं कि नहीं, नमक खत्म हो जाता तो मांग लाते हैं नहीं जाके, है ना। तो वैसे क्या करेंगे, इसमें से उधार ले लिए मेरे बाबू मेरे भाई, उधार ले लिए, ठीक है। तो ये क्या होगा, 14 में से 6 गए 8, समझ में आया? ये तरीका होता है, आया समझ में? तो अब मत पूछना, कंफ्यूज मत होना कि ये कैसे आता है। तो ऐसे अगर कहीं भी स्थिति बनती है तो तुम ऐसे ही करोगे, ठीक है। ओके, कोई डाउट किसी को, कोई कंफ्यूजन नहीं ना? ठीक है। अब देखो आगे, माइनस वाला ये पहला क्वेश्चन था। इस तरह से और भी क्वेश्चन मैंने लिखा नहीं है फिलहाल, लेकिन मैं कराऊंगा अभी आपको और भी। एक और लिख लो, एक और लिख लीजिए, ऐसे ही लिखिए 2017, समझने की कोशिश करोगे तभी आएगा। इसकी पावर 139, 245, इसकी पावर 87 में इकाई अंक बताओ क्या आएगा। इसके ऑप्शन भी इसी में से सही हैं, बोलो।
जो शुरू से देख रहा है सिर्फ उसी को समझ में आएगा। अर्पिता यादव कुछ समझ में आ रहा है? इसमें पल्ले नहीं पड़ रहा होगा आपको क्योंकि ये क्लास बेसिक वाली नहीं है। लाइट थोड़ा कम आ रही है क्या स्क्रीन पे? पूरा है? इसमें यूनिट डिजिट क्या होगा, एक बार कोशिश करिए। देखिए बहुत सिंपल है इसमें भी। आ, कोई बताया? Ishwar Dayal, very good. Arpit Singh, मोहित, मैं सामने ही ले लेता हूं। अश्वनी, साइजा परवीन, ठीक है, आप लोगों ने कोशिश किया, बढ़िया है, आएगा। देखिए मुझे लग रहा है कि अभी अभी आ रही, तो जो भी अभी अभी आ रहे हैं, क्लास का टाइम आठ बजे है, अगर आप समय पे जुड़ेंगे तो सब समझ में आएगा, पक्का आएगा, लेकिन समय पे नहीं आओगे तो नहीं आएगा। छह क्लास है ना ये, सिक्स नंबर, पीछे की पांच क्लास जा करके ईमानदारी से देखिए, सब आएगा। जिनको बेसिक कुछ भी नहीं आता है पहले वो बेसिक पढ़ लें PVR स्टडी ऐप में जाके, एकदम जीरो लेवल वाली, जिसमें जोड़ घटाना हाथ पकड़ के सिखाते हैं। आइए, इसका आंसर आठ आएगा। कैसे? इसका लास्ट का डिजिट लो सेवन, भैया हो इसको भाग कर लो बाबू उनतालीस को चार से, कितना शेषफल आएगा? चार नवाई छत्तीस, तीन शेषफल आएगा ना। तो यहाँ पे सिर्फ हमें वही से मतलब है। इसका लास्ट अंक ले लिया पांच। वैसे तो मैं बताया था कि पांच की कोई भी घात रहेगी, अगर आधार में पांच है, एक है या जीरो है या छह है, तो उसका इकाई अंक हमेशा वही गिनती रहती है, लेकिन फिर भी करके दिखा दे रहा हूं। इसको जब हम चार से भाग करेंगे मेरे भाई, तो चार दूना आठ, ये चार एक कम चार, तीन आएगा, बचेगा तीन बचेगा ना। हाँ, यानी इसकी घात क्या बचेगी? तीन। ये माइनस चल रहा है ना, ठीक है। तो सात सत्ता उनचास, सत्ते तीन सौ तिरालीस, इसमें कोई डाउट? ये एक सौ पच्चीस। हमें क्या करना है, इसको घटाना है। हम इसे घटाएंगे ना ही, काय को घटाएंगे, इसे क्या मतलब है, हम सिर्फ इकाई अंक घटाएंगे बस ये, यानी तीन में से पांच घटाएंगे और बराबर आठ लिखेंगे। आप कहोगे कहो गुरुजी ये का समझा रहे हो कि तीन में से पांच घटाओगे तो आठ आएगा, ये कौन सी गणित है, कहां से पढ़ के आवा, हम बता बताइए कहां से आवा, ये देखा पहले, अभी अभी कॉन्सेप्ट समझाया हूं कि अगर गिनती आगे वाली छोटी है तो हमेशा उसके आगे एक मान लेते हैं और मान के तब घटाते हैं, इकाई अंक है। ये ट्रिक चल रही, कोई बेस नहीं चल रहा इसमें, कोई बेसिक नहीं है कुछ भी।
मैथ के लोग हैं हम लोग, सब्जी मान करके सूखे रोटी खा जाते हैं। तो ये तो क्वेश्चन है, हम मान लिए हमारे सामने एक हजार बच्चे बैठे हैं तब मैं पढ़ा रहा हूं, नहीं तो वैसे देखो तो हमारे सामने क्या है, उधर कैमरा लगा है, उधर लैपटॉप है, डेस्कटॉप है, उधर पंखा चल रहा है, उधर कुर्सी रखी है, एक को प्राणी नहीं इस कमरे में, सुनसान है एकदम, लेकिन फिर भी मैं ऐसे चिल्ला रहा हूं, ऐसे लग रहा है मेरे सामने पूरी महफिल लगी है। क्यों? क्योंकि हम मैथ के टीचर हैं, हमने मान लिया कि आप लोग मेरे सामने बैठे हो, इसीलिए तो हम शादी नहीं कर रहे हैं आज तक। मैंने मान लिया कि मेरी शादी हो गई, समझ रहे हो? तो बस मान के काम चल रहा है। चलो तो ये हो गया। इसका लॉजिक मैं अभी आपको और भी समझाया था, डीटीएल में समझाया था पिछले क्वेश्चन में कैसे आया था ना, क्योंकि ये गिनती बड़ी है, इसका स्क्वायर करोगे कुछ भी आएगा, वन टू वाली इकाई अंक तीन आया था, इसका करोगे कुछ भी आएगा, इकाई अंक पांच आया था। भाई साहब इसका मान इससे तो ज्यादा होगा ना, तो ये घट जाएगा इसमें से, अगर तीन से नहीं घटेगा तो उधार लोगे। अभी अभी जस्ट जो पिछला क्वेश्चन कराया हूं उसको जाके देख लो, उसमें ये बताया हूं कैसे आया। साहिल समझ में आ रहा कुछ? साहिल गेमिंग कुछ पल्ले पड़ रहा है? ठीक है, तो इसको मिटाता हूं। इस तरह से आपका ये घटाने वाला भी खत्म होता है यार। देखिए टाइम लगता है क्लास खत्म करने में, समय लगता है। आप सभी ईमानदारी से बताइए, क्या आपको समझ में आया? यस या नो? नहीं आया तो हार नहीं मानना, बिल्कुल भी हार नहीं मानना है। बोलिए यस या नो। आया समझ में? आ रहा है समझ में? लेकिन आप लोग नहीं मानना मेरे जैसे सब कुछ, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा सब फिर। आ, तो ये हो गया। अब इस तरह के कुछ क्वेश्चन कर लेंगे आप लोग। फैक्टोरियल वाला है अगला टाइप, इसमें कुछ और क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे। फैक्टोरियल वाला एक अलग इसी में टाइप है, उसके बारे में बता दूंगा। क्वेश्चन नेक्स्ट टाइप का, इस पे टेन नंबर लिख लो, ये कोड है, क्वेश्चन नंबर नहीं है। आ, तो लिखो वन जीरो थ्री फाइव, इसकी power three zero five, okay, minus one one five twenty three में इकाई अंक बताओ। ये पहला एक क्वेश्चन हो गया। में इकाई अंक कर लोगे सभी? भारत यादव ईमानदारी से बताओ, कर लोगे ना?
इकाई अंक बताओ, इसको पंद्रह कर लो, काहे हमेशा वही करोगे। चलो ये तीन क्वेश्चन आप लोग करेंगे और मुझे बताएंगे, ठीक है। फैक्टोरियल वाला पढ़ेंगे। फैक्टोरियल में जैसे ये होता है, जैसे मान लो तीन फैक्टोरियल लगा है ना, विस्मय बोधक शायद चिन्ह बोलते हैं हिंदी में ना, इसे ऐसे लगता है फैक्टोरियल। ये ये फैक्टोरियल का मतलब समझ लीजिए, फैक्टोरियल का मतलब ये होता है कि तीन गुणे दो गुणे एक, यानी तीन फैक्टोरियल का मान छह आता है। डिटेल में समझाऊंगा। इसकी घात 128 है, इसमें इकाई अंक क्या होगा बताओ, यूनिक डिजिट क्या होगा? एनीवन कोई भी कमेंट कर सकता है, बता दो भाई क्या होगा। ऑप्शन ए एक होगा या पांच होगा, तीन होगा या जीरो होगा। बहुत जल्दी ही डिजिटल बोर्ड लगने वाला है। जैसे ही डिजिटल बोर्ड लग गया वैसे फटाफट मैं पूरी टीम खड़ी कर दूंगा, सारे सब्जेक्ट के सारे टीचर की, और हर एक प्रकार के कोर्स आप लाइव देख पाएंगे 24 घंटे में 12 से 18 घंटे। बस हमारा आपकी यही प्लान है, बस आप लोग सपोर्ट करते रहें, बाकी सब चीजें अपने आप सही हो जाएंगी। बिल्कुल सही जवाब है, इसका इकाई अंक यूनिक डिजिट फाइव होगा, ठीक है, फाइव होगा। तो ये टॉपिक तो खत्म हो गया था, ये टॉपिक खत्म हो गया था। आज एक नया टॉपिक है, फैक्टोरियल वाले क्वेश्चन भी SUPER TET में आते हैं, आते तो बहुत कम है लेकिन फिर भी आपको आना चाहिए, ठीक है। हाँ, SUPER TET में जो फैक्टोरियल वाले क्वेश्चन है, ये विस्मय बोधक की तरह चिन्ह होता है, जैसे ये ऐसे एक बिंदी नीचे रहती है, मान लो यहाँ मैंने तीन लिखा, तो इसका मान कोई बताएगा क्या? इसे बोलते हैं इंग्लिश में फैक्टोरियल। आप लोग हेडिंग डालिए इसमें, लाइफ I study. जी बिल्कुल चलेंगे, एक सितंबर को फिर से चलेंगे। अब की बार भाभी जी के साथ गए थे ना, इसलिए आप लोगों को नहीं बुलाए, नहीं तो आप लोग कुछ गड़बड़ कर जाते तो। और वो भी पहली बार गए थे भाभी जी के साथ, उनको छोड़ने गए थे वहां पे, ठीक है। हम्म, इसका मान क्या आएगा? हेडिंग डालिए, हेडिंग डालिए फैक्टोरियल पदों में इकाई अंक। इसका थर्ड पॉइंट है जो अब तक सेकंड पॉइंट पढ़ चुके हो। फैक्टोरियल पदों में इकाई अंक, आ, सही है स्पेलिंग?
पदों में इकाई अंक। सभी लिखेंगे जरूर, ये मैथ है, ये कोई हिंदी इंग्लिश नहीं है कि बैठ के लेक्चर देख लोगे, जब तक लिखोगे नहीं कुछ पल्ले नहीं पड़ेगा, लिखिए जरूर। फैक्टोरियल पदों में इकाई अंक। अब सभी साथी हेडिंग डालिए, जब आधार फैक्टोरियल तथा घात सामान्य हो। इसमें पहला फर्स्ट, जब आधार, ये पहला टाइप है, फैक्टोरियल तथा घात सामान्य हो, ये लिखिए भैया लिखिए, ये फर्स्ट टाइप है। इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं उनको कैसे करते हैं ध्यान दीजिए। इसको मैं आपको करवाऊंगा, लेकिन उसके पहले आपको मैं इसका मान तो बता दूं। व्हाट इज फैक्टोरियल, ये कौन सी बीमारी का नाम है? फैक्टोरियल तो ये कोई बीमारी नहीं है, मैथ्स का ये भी एक हिस्सा है, एक टॉपिक है, एक पॉइंट है, जो भी समझ लो। इसके बारे में देखिए डिटेल में, सुनिए कैसे सुनिए। देखिए मतलब समझिए, जैसे ये फैक्टोरियल अगर वन लिखा ना, आ, ऐसे सीधी लाइन नीचे एक पॉइंट रहेगा वन, इसका मतलब सिर्फ वन होता है। अगर ऐसे फैक्टोरियल टू लिखा तो इसका मतलब होता मेरे भाई टू इंटू वन बराबर टू, ठीक है, समझते चलो। अगर मैंने फैक्टोरियल तीन लिखा तो इसका मतलब हुआ तीन गुणे दो गुणा एक बराबर छह, ठीक है। अगर मैंने फैक्टोरियल चार लिखा, अच्छा जिन लोगों को समझ में आ रहा है वो मुझे फैक्टोरियल दस का मान बताएंगे क्या? फैक्टोरियल दस का मान बताएंगे क्या? चलो सुनो, इसका बता देता हूं। तो मेरे भैया इसका होगा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक, यानी चार तिहाई बारह दूना चौबीस। इसी तरह से अगर आप फैक्टोरियल पांच देखोगे तो पांच चार तीन दो एक, पांच चौक बीस, तिहाई साठ दूना एक सौ बीस। अब अगर आप छह करो, सात करो, आठ करो, कुछ भी करो, हम्म कुछ भी करो, अब समझो, पहले तो पॉइंट समझिए, वो तो मैं चलूंगा बाद में उस पर, पहले इसको समझिए। अगर किसी फैक्टोरियल में ही इकाई अंक पूछ लिया जाए तो कैसे करोगे? मान लो कुछ भी ना दिया हो, घात वात कुछ दिया ही ना हो, तो देखो सुनो, अगर फैक्टोरियल यहां पे लिखवाना पड़ेगा, वैसे तो लिख लीजिए, हम्म हम्म, लिखवाएं, एक पॉइंट लिखिए नीचे, इसमें लिखिए, नोट करके लिखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है प्रियांशु, वेरी गुड। एक पॉइंट लिखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लिखिए। जब फैक्टोरियल का मान पांच या उससे अधिक हो तो इकाई अंक सदैव शून्य होता है, घात चाहे कुछ भी हो। नीचे लिखो नोट, जब फैक्टोरियल ऐसे चिन्ह बना लो बस, ठीक है, का मान ऐसे ब्रैकेट लगा लो दोनों तरफ जिससे ये अलग हो जाए, ऐसे ब्रैकेट थोड़ा सा कामा, इन्वर्टेड कामा, फैक्टोरियल का मान ऐसे पांच फैक्टोरियल या उससे अधिक हो तो इकाई अंक सदैव शून्य होता है, चाहे घात कुछ भी हो, कुछ भी हो। समझो, मतलब समझो मेरे भाई, देखो यहां पर 120 आया ना, इसी तरह से अगर आप 6 फैक्टोरियल का मान निकालोगे ना तो इसमें जो आएगा उसमें भी लास्ट में जीरो आएगा, पक्का है, कंफर्म है। सात फैक्टोरियल का मान निकालोगे तो जो भी आएगा इसमें भी लास्ट में शून्य आएगा। अब बताओ ऐसा क्यों, ऐसा क्यों बोलो? हम्म, देखो मैं बता रहा हूं, सुनो। ऐसा इसलिए क्योंकि देखो इसमें जब तुम इसका मान निकालोगे मेरे भाई तो क्या होगा, छह गुणे पांच ना, छह पंचे तीस। अगर कोई नंबर जिसका आप मल्टीपल कर रहे हो, देखो ये तीस बन जाएगा ना, अगर इसमें कोई भी गिनती आ गई, अब कुछ भी कर दो, अगर तुम आग लगा दोगे ना मेरे यार भाई, तो सब जल के राखी हो जाएगा, सोना भी जल जाएगा, लकड़ी भी जल जाएगी, पत्थर भी जल जाता है, सही की आग लगती है तो, ठीक है। तो ये समझ लो, अगर कहीं ऐसा गुणा कर रहे हो जिसमें बीच में एक भी शून्य अगर आया तो सब शून्य हो जाता है, मतलब सॉरी हाँ सब शून्य हो जाए या ना हो जाए अलग बात है, लेकिन लास्ट में जीरो जरूर आएगा। तो इसी तरह से अगर इसका निकालोगे तो लास्ट में जो भी आएगा शून्य आएगा, सात का निकालोगे उसमें भी शून्य आएगा। तुम कोई भी नंबर ले लो भाई, कुछ भी ले लो, कुछ भी नंबर ले लो, चाहे जितना बड़ा नंबर ले लो, अगर इसका पूरा मान निकालोगे लास्ट में शून्य जरूर आएगा। और करके देख लो, अगर कोई ऐसा नंबर हुआ जिसमें ना आया तो बताना, समझ रहे हो कि नहीं? हाँ करके बताना। चलो बोलो, समझ में आ रहा है? तो अब इसी दम पे मुझे मान बता दो फैक्टोरियल सिक्स का कितना आएगा, फटाफट कितना आएगा?
बहुत सिंपल है। Priyanshu, Shalini Yadav, A to Z, Neeraj, हाँ सबका कमेंट मैं देख रहा हूं, लेकिन पढ़ाई पे ध्यान दो मेरे भाई। और आप लोग इसमें रुकेंगे नहीं, मुझे पता है ज्यादा लोग, क्योंकि ये पढ़ाई वाली क्लास है। अगर ये मजेदार क्लास होती तो बहुत लोग रुकते। तो पॉइंट पे चलते हैं, मेन जो समझना है, हमने लिखा है फैक्टोरियल पदों में इकाई अंक, फिर मैंने लिखा कि जब आधार फैक्टोरियल हो तथा घात सामान्य हो तब इस तरह के क्वेश्चन को कैसे करते हैं, ठीक है। इसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल के आया कि जब फैक्टोरियल का मान पांच फैक्टोरियल या उससे अधिक होता है तो इकाई अंक सदैव जीरो होता है, हमेशा शून्य होता है, चाहे उसकी घात कुछ भी क्यों ना दी हो, ठीक है। ये पॉइंट आप समझ के चलोगे तो आपको बहुत सारे क्वेश्चन हल करने ही नहीं पड़ेंगे, ठीक है। तो ये तो मैं फैक्टोरियल के बारे में सिंपल बात समझा रहा था। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं मिटाता हूं साइड वाला, जल्दी करो। बिल्कुल लाइफ I study जी ने कमेंट किया है कि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उसमें फाइव और सिक्स जरूर आता है। हाँ ये फैक्ट भी है। एक फैक्ट और भी है कि आप कोई भी नंबर का फैक्टोरियल फाइंड करोगे तो दो और पांच भी आता है, तो दो और पांच का गुणा करोगे उसमें भी दस आ जाएगा, पांच और छह का गुणा करोगे तीस आ जाएगा, यानी एक ऐसा नंबर मिल जाएगा जिसका लास्ट डिजिट जीरो है। तो अगर कोई भी डिजिट जिसमें लास्ट में जीरो है उसको किसी के साथ गुणा करोगे तो हमेशा लास्ट में जीरो जरूर आएगा, उसकी क्वालिटी नहीं बदलने वाली है। जिस तरह की नीम की जड़ को क्यों ना आप गुड़ और घी से सींचो लेकिन कभी वो मीठी नहीं होगी, इसी तरह से ये नियम जो है कभी बदलने वाला नहीं है। चलिए तो इसको आपने कर लिया है, अब हम आगे बढ़ते हैं कुछ क्वेश्चन में। बस ये मिटाने पोंछने वाली टेंशन थोड़ा दिन में ही खत्म होने वाली है, कोशिश हमारी जारी है और उम्मीद है कि सफल होगी। तो एक छोटा सा सवाल बताओ, क्वेश्चन है थ्री सेवन वन, इसकी पावर है क्या? आ, यार पहले तो फैक्टोरियल लिखना था ना मुझे, और ये फैक्टोरियल मैंने मुझे लगता है उल्टा लगाया था क्या यार, चिन्ह जो है ना इसका बाद में लगता है गिनती के, ये चिन्ह जो मैंने लगाया साइड ये गलत साइड लगाया है, है ना, ये ऐसे लगता है चिन्ह, सॉरी ये ऐसे लगता है, गिनती के बाद में लगता है, है ना, यही होता है ना। हाँ तो ये चिन्ह जो है इसके पीछे रहेगा, यहाँ पे फैक्टोरियल है ये और इसकी पावर वन नाइन जीरो है। इसका इकाई अंक क्या होगा बताओ? आ, पहला ऑप्शन है पांच होगा, जीरो होगा, तीन होगा या नॉन ऑफ दीज होगा।
जवाब दीजिए। डेली क्लास के लिए सभी साथी PVR Study को टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लें। रोहित विश्वकर्मा जी यहाँ पर लिंक कमेंट कर रहे हैं जिसे मैं पिन कर दिया हूं। आप डेली क्लास चाहते हैं और फ्री तो ज्वाइन जरूर करें। चलिए, तो इसका आंसर होगा जीरो, बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या है? शून्य। शून्य है। अरे बाबा भाई, अभी कितनी बार बताया कि अगर, अगर मगर क्या कि फैक्टोरियल का जो मान है वो अगर, अगर, अगर फाइव के ऊपर है, अगर वो फाइव के ऊपर है तो क्या होगा? उसका इकाई अंक सदैव क्या होगा? यहां पे क्या लिखा है? सदैव शून्य होगा या होता है, चाहे घात कुछ भी हो, चाहे घात कुछ भी हो। समझ रहे हो ना? समझ गए? तो इसका आंसर क्या होगा? जीरो, घात कुछ भी हो। क्योंकि अब जब इसका मान निकालोगे भैया, देखो तीन सौ इकहत्तर का, तो ये ऐसे होगा तीन सौ इकहत्तर गुणे तीन सौ सत्तर गुणे तीन सौ उनहत्तर, ऐसे करोगे ना, करोगे ना, तो यहाँ पे यही शून्य मिल जा रहा है। अब जब हमें अगर इन्हीं तीनों का गुणा करेंगे तब भी लास्ट में जीरो आ जाएगा। पांच और छह वो तो बात बहुत दूर की है, तो लास्ट में कुल मिला के क्या आएगा? शून्य आ रहा है ना, यानी कह सकते हो इसका मान क्या होगा? जीरो होगा। इसी पर लगे हाथ एक और बता लो, अगर मैं इसकी घात को बदल दूं और इसमें मैंने कर दिया सेवन, अब इसका मान क्या आएगा? आ, इनमें इसको जीरो कर दिया, इसको फोर कर दिया। अब बताओ नेक्स्ट क्वेश्चन, जवाब फटाफट दीजिए, ट्राई करते रहिए, पॉइंट पॉइंट समझते चलिए। देखिए हो सकता है कि बहुत ज्यादा क्वेश्चन ना हो सके क्लास में, लेकिन जितने हो ना उतने आपके दिमाग और दिल में बैठ जाने चाहिए। और जो ये रूल और जो क्वेश्चन बता रहा हूं ये अपर और लोअर सभी SUPER TET के लिए है। बस क्वेश्चन में थोड़ा सा डिफरेंस होगा, वो मैं कुछ क्लासें अलग से लेके उसमें सब क्लियर कर दूंगा, ठीक है। चीजें सब वही हैं। चलिए, जिनको कुछ भी नहीं आता है ऊपर नंबर दिया गया है, उस पर कांटेक्ट करें, टेंशन मत लें। चलो इसका जवाब क्या आएगा? विकास यादव, उपेंद्र अनुरागी और कोई एनीवन? हाँ ठीक है, अब हम आगे पॉइंट पे चलते हैं। ठीक है, जब हम इन्हें गुणा करेंगे तो क्या होगा, कैसे होगा, वो तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। अच्छा एक छोटा सा और सवाल बताइए, एकदम छोटा सा। फैक्टोरियल थर्टी सेवन, इसका मान क्या आएगा? क्या आएगा?
हाँ, मैंने क्या कहा कि अगर फैक्टोरियल का मान पाँच या पाँच से ज्यादा है तो इसका इकाई अंक सदैव शून्य होता है, चाहे कितनी भी बड़ी गिनती हो, कुछ भी हो, और उसकी घात कुछ भी लगी हो। ये याद रखना, आपको हल करने की जरूरत नहीं होगी। जैसे ये क्यों होता है ऐसा? क्योंकि इसमें जो गुणा होता है इसका मान निकालते समय ऐसा कुछ बनता है, यानी कुल मिलाकर के कहीं ना कहीं इसमें ऐसे ही नंबर आते हैं जिनका लास्ट में जीरो आता है, और एक बार जीरो आ गया तो फिर सब जीरो, कितना भी गुणा करो लास्ट में जीरो वो हटता नहीं, जरूर रहता है जीरो। जैसे हम कितने भी अच्छे हों, कितने भी महात्मा हो, कितने भी मतलब फेमस हो जाएं पूरे संसार में, लेकिन अगर हमने एक बड़ी गलती कर दी है ना, तो हमारी अच्छाइयां लोग कचरा में फेंक देते हैं, फिर फिर बुराइयों का पोस्टर लगा देते हैं हमारे सामने। आपने देखा होगा एग्जाम्पल बाबा राम रहीम जी को, है ना, कितने बड़े भगवान थे वो, आज उनकी क्या दशा हो रही है। ऐसे बहुत से एग्जाम्पल हैं जो काफी फेमस हो जाते हैं और काफी लोगों में मतलब अपनी जगह बना लेते हैं, लेकिन एक छोटी सी अगर वो गलती किए, अब मैं ये नहीं कह रहा हूं उनके बारे में कि उनकी गलती छोटी सी थी, नहीं, लोग मुझे भी गाली देने लगे साथ में, समझ रहे हो, बात बता रहा हूं, क्योंकि लोग आपकी गलतियों का इंतजार कर रहे हैं कि आप कब गलती करो और आपका कब सिस्टम पलट जाए। तो ये हो गया, ठीक है। अगला, हाँ, जब अब दूसरा सवाल आता है कि जब फैक्टोरियल का मान पांच घात से अधिक ना हो, छोटा हो, तब क्या होगा? तब क्या होगा? लिखो, उसको भी लिखो, उसका भी समाधान बता रहा हूं, लिखो। अगला लिखो, इसमें नोट लिखो, जब फैक्टोरियल का मान पांच, ऐसे लिख लो फिलहाल के लिए अभी, आ, आ, पांच लिखो, पांच से छोटा हो, यानी जब फैक्टोरियल का मान जो है पांच फैक्टोरियल से छोटा हो, यानी कहने का मतलब एक से चार तक हो, तब उसको हल किया जाता है। ठीक है, हिमांशु कुमार को पांच मिनट के लिए होल्ड कर दीजिए, आप लोग देख रहे हैं लाइफ हाई स्टडी और जो भी मॉडरेटर हैं, पांच मिनट के लिए होल्ड करिए इन्हें, टाइम आउट करिए मतलब। तो लिखो फट से, यहां पे लिखो, तो इसे हल करके मान निकाला जाता है।
जैसे उदाहरण लिखो, मान लो फैक्टोरियल एफ ए तीन लिखा है, इसकी घात सात है, मैं इकाई अंक बताओ, इसमें इकाई अंक बताओ सभी। अश्वनी कुमार, ताजुद्दीन, विकास यादव, राजू चौधरी, ठीक है, क्रेजी गेमर, वेरी गुड। देखिए मैं इसको बता रहा हूं, समझिए। इसमें क्या करेंगे मेरे भाई, इसको हल करेंगे, इसको हल करके इसका पूरा मान कंप्लीट निकालेंगे। ये तो बहुत छोटी सी संख्या है, अरे बाबा, हाँ बहुत छोटी सी संख्या है ये, फिर भी निकाल लो। तो ये क्या होगा, इसका अगर मान निकालोगे तो ये हो जाएगा तीन गुणा दो गुणा एक, यानी फाइनल में हम कह सकते हैं कि ये आ गया मेरे भाई छः का घात सात। और छः का घात सात का मान क्या होगा भाई, सिंपल सी बात है, निकाल लो छः गुणा, ए भाई ए भाई ए भाई ए भाई रुको रुको रुको, कोई भी गिनती जैसे पांच हो गया, इसके बारे में डिटेल में लिखाऊंगा आगे, उसकी घात कुछ भी लगी हो, जैसे छह हो गया, एक मिनट इसको भी नियम लिखो पहले, रुको, इसमें मैं कहीं लिखवाया था शायद, लिखो लिखो, ये याद करने वाली चीज, इसके पहले मैं लिखवा भी चुका हूं शायद, लिखवा चुका हूं ना। जब गिनती मतलब लास्ट का अंक वन हो, फाइव हो, सिक्स हो, एक कोई और भी गिनती शायद लिखवाया था, दो हमें लगता है, है ना, इसकी घात कुछ भी लगी हो उसका इकाई अंक सदैव वही होता है। क्या, जैसे छह की घात कुछ भी लगा दो उसका इकाई अंक हमेशा छह ही होगा। पांच की घात आप कुछ भी लगा दो इसका इकाई अंक हमेशा पांच होगा। वन की घात कुछ भी लगा दो उसका इकाई अंक क्या होगा, वन ही होगा। क्यों ऐसा है कि नहीं? एक गिनती और भी कोई थी जो मुझे भूल रही शायद, अश्वनी कुमार, वैसे मैं इसको लिखवाया था, आ, मालूम नहीं शायद इधर का उधर हो गया कुछ। एक गिनती और भी थी। फिलहाल अगर आपने पीछे की क्लासें देखा है तो आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। देखा था पीछे का क्लास की नहीं देखा था? चलो जाने दो फिलहाल, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो अगर इसकी घात कुछ भी है, देखो छह गुणे छह गुणे छह सात बार करोगे ना, लास्ट में जो भी आएगा कुल मिला के छह आएगा, तो इसका इकाई अंक क्या आएगा, छह आएगा। इसका आंसर क्या होगा, छह। ये भी नियम आप याद रखो, ठीक है। संख्या पांच और छह की घात कुछ भी लगा दो उसका इकाई अंक हमेशा वही गिनती आती है। पांच की घात चाहे पैंतालीस लगा दो तब भी इकाई अंक पांच ही आएगा, छह का घात दो सौ पचास लगा दो तब भी इकाई अंक क्या आएगा, छह ही आएगा। जीरो वन फाइव सिक्स, सिमरन बहुत अच्छे, वेरी गुड। अच्छा जीरो भी था, हाँ जीरो वन फाइव और सिक्स, इनकी घात आप कुछ भी लगा दो, हमेशा वही गिनती उसकी इकाई अंक होती है। तो इसका इकाई अंक क्या आएगा? छः ही आएगा, चाहे तो गुणा कर लो ऐसे, ये देखो तीन बार हो गया, चार पाँच छः सात, कर लो मेरे भाई, कर लो, छः छक छत्तीस, छक्का दो सौ सोलह, छक्का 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 करते जाओ, लास्ट में कुछ भी आएगा, जो भी आएगा वन टू वन, लास्ट में छः आएगा। तो चलो इसको खत्म करो, आगे बढ़ो, नेक्स्ट नेक्स्ट आगे बढ़ो। चलो क्वेश्चन है, मान लो इसको पच्चीस नंबर मान लो, चलो अच्छा लगेगा। पाँच छः तीन और जीरो, ये नंबर है टू थ्री फाइव, इसकी पावर है वन नाइन सेवन, तो इसका इकाई अंक क्या होगा बताओ? Twenty five A, twenty five B, twenty five C या ट्वेंटी फाइव डी क्या होगा? TikTok video and WhatsApp Yadav and और पता नहीं क्या क्या। क्या अभी आप हैं या निकल लिए? अगर पढ़ने की थोड़ी सी भी मतलब उम्मीद होगी तो रहेंगे, अगर हैं तो बोलिए दो चार पांच बार फटाफट कि हाँ हम हैं। कोई एनीवन बताएगा? प्रियांशु, हिमांशु, गौतम पटेल, ठीक है, वेरी गुड। तो आज से आप लोग अपने साथियों को बता दीजिए कि अब क्लास फिर से शुरू हो चुकी है, अब हम कहीं नहीं जाने वाले, जल्दी से महीना एक आध एक आध महीना तो कहीं नहीं जाने वाले। सालू चौधरी, ठीक है, कितना आएगा ये? हाँ, इसका आंसर आएगा पाँच, वेरी गुड, फाइव आएगा। ऑप्शन की बात करें तो ए नंबर ऑप्शन सही है। क्यों सही है? क्योंकि अभी अभी मैंने नियम बताया था मेरे भाई, क्या कि कुछ भी इसकी घात दी हो, देखो ये तीन है, थोड़ा सा घसीटा हुआ है, अब कुछ भी लिख दो मेरे भैया, यहाँ पे बीच में एक आए को गंदा कर दे रहा है। तो इसमें से क्या करोगे आप, पांच लोगे, पांच की घात एक सौ सत्तानवे लगाओगे, यही तो करोगे, हल करते समय यही तो करोगे ना। फिर क्या करोगे, अभी मैंने बताया कि अगर जीरो वन फाइव और सिक्स इसकी घात कुछ भी लगा दो उसका इकाई अंक वही आता है, यानी इसका इकाई अंक क्या आएगा, पांच आएगा। अगर छह की घात एक सौ सत्तानवे लगा दो या नौ सौ उन्नीस लगा दो तब भी इकाई अंक छह ही आएगा। जीरो का घात तुम दो सौ अठारह बारह कुछ भी लगा दो इकाई अंक जीरो आएगा। अश्वनी समझ में आ रहा है? आर के स्टडी, सत्येंद्र शर्मा, सत्येंद्र जी आपको सब कुछ दिखता है मुझे लग रहा है, और आपने भगवान से अकल भी ले रखा है थोड़ी सी, तो थंबनेल टाइटल में सब लिखा है, पढ़ लीजिए।
वन, इसका इकाई अंक क्या आएगा? वन आएगा। तो याद रखना जीरो वन फाइव सिक्स, इसकी कितनी भी घात लगा दीजिए उसका इकाई अंक वही वर्तमान संख्या होती है जिसकी घात लगी होती है। ठीक है, डन, आगे बढ़े। तो ये तो हो गया आपका फैक्टोरियल वाला पॉइंट चल रहा था, चल रहा था ना। अब उम्मीद है कि आप इसमें कर ले जाओगे, तो मैं थोड़ा टाइप चेंज कर दूं, नेक्स्ट टाइप बताऊंगा, थोड़ा सा रुक जाओ, पहले नेक्स्ट टाइप भी बताऊंगा, बस थोड़ा सा वेट करो। चलिए समझिए, एक और सुनो। जैसे अगर मैंने एक दिया एक हजार पाँच, इसकी घात तीन सौ उन्नीस, इसका इकाई अंक क्या आएगा? What is unit digit in this number? जल्दी फटाफट जवाब दीजिए, टाइम नहीं है, समय ना बर्फ की तरह पिघल रहा है। जैसे आप हाथ में बर्फ लिए हो ना, कुछ देर बाद देखो पिघल के गायब हो जाएगा, पानी बचेगा हाथ में थोड़ा सा, वो भी सूख जाएगा थोड़ा देर बाद। वैसे ये वक्त है, ये बर्फ की जैसे पिघल रहा है। अरे बाबा, चाहे तो कुछ कर लो, चाहे वैसे बर्बाद हो जाओ, जिंदगी तो वैसे भी कट रही है, चाहे कुछ करो या ना करो, तो इसलिए कुछ कर जाओ। चलिए देखिए अब क्या करना है, इसका भी आंसर क्या आएगा? फाइव आएगा, बहुत बार बताया हूं। इसका अंतिम अंक पांच है, पांच की घात तीन सौ उन्नीस करोगे, यूनिक डिजिट फाइव फाइंड होगा। अगला हेडिंग लिखिए, जब आधार सामान्य हो लेकिन घात में फैक्टोरियल हो। अगला हेडिंग लिखिए, जब आधार सामान्य हो, इसमें बी नंबर लिखना है भैया, बी नंबर लिख लो बाबू, ए नंबर वहां बताया था। सामान्य हो तथा घात में, दिख रहा है ना, जब घात में फैक्टोरियल हो, ये अगला नेक्स्ट टाइप हो गया। देखिए मगर प्यार से, मगर क्वेश्चन देखिए, हमें नहीं। अब देखिए समझिए, अरे तो मजाक में बोल रहा हूं, देख लीजिए आप, मुझे भी कोई दिक्कत नहीं, चलेगा सब चलेगा। चलो इसकी अगर जो घात है फैक्टोरियल में वन है, चल भैया, तो इसका इकाई अंक क्या आएगा बताओ?
इकाई अंक क्या आएगा? अश्वनी, रजनीश यादव, गेमिंग किंग का हो राजा, आ रहा समझ में ना? अरे इनका नाम है, मैं ऐसा नहीं इनको राजा बोल रहा हूँ, नहीं तो तुम लोग कुछ और मतलब निकाल लो। देखिए इसमें भी कुछ रूल है, मैं उसके बारे में बात करूंगा, सुन लीजिए पहले। जब घात चार फैक्टोरियल या उससे अधिक कुछ भी हो, ठीक है, तो हमेशा वो चार से पूर्णतः विभक्त हो जाएगी ऑल टाइम, ठीक है। और उत्तर लिखते समय दी गई संख्या के इकाई अंक की घात जो है वो चार होगी, फिर उसे हल करके उत्तर प्राप्त कर लेते हैं। लेकिन ये बात तो एक अलग हो गई। पहले जब चार से कम हो तब क्या होगा, पहले वो तो समझो। देखो आ, इसका ऑप्शन है तीन, पाँच, जीरो एंड वन। समझिएगा और देखिएगा क्या हो सकता है। देखिए हमें सिर्फ इकाई अंक से मतलब है। जैसे हम लोग मोटी मोटी बात करें जो आप लोग हमेशा कमेंट करते हो, शादी करने जा रहे हो किसी घर में, चाहे वो लड़का है लड़की है, ओए भाई आवाज़ गई रे बाबा का, सही तो है, चल तो रहा है, मुझे लग रहा है। कौन कह रहा है कि आवाज़ नहीं आ रही? मैं कहाँ से पैदा हुए हो तुम? हाँ कमेंट करते हो शादी करने जा रहे हो किसी घर में, मुझे तो सुनाई पड़ रही है, काहे को डरवा रहा है? हाँ सुनो फिर, ठीक है। हाँ तो हमें, मैं काहे को डिस्टर्ब करता हूँ, मैं क्या बोल रहा था कि अगर किसी की शादी हो रही है किसी घर में, तो लोग क्या करते हैं, उसका पूरा खानदान देखते हैं, उसका बाप कैसे है, मम्मी कैसे है, दादा कैसे है, दादी कैसे है, मतलब हर चीज़, बहुत सारी चीज़ ना। लेकिन सही बात यह है, हमें उसी बंदे को देखना चाहिए, बंदी को जिससे हमारी हो रही है, मतलब मेन मेन है ना, समझ रहे हो कि बाद में कोई मतलब तो रहता नहीं है, लोग फालतू का टेंशन लेके पड़े रहते हैं। आप कहोगे इस पढ़ाई में इसको काहे बता रहे हो, क्या मतलब है? इसलिए बता रहा हूं क्योंकि हमें इसमें इकाई अंक निकालना है। इसकी फैमिली में ये सब जो है हमें इनसे कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ लास्ट वाली गिनती से मतलब है, समझ रहे हो। और इनका क्या है, घात जो है फैक्टोरियल में वन लगा है, तो हमें इन्हीं से मतलब है, सबसे कोई मतलब नहीं है। तो क्या आएगा, ये तीन गुणा दो बराबर क्या आएगा, छः। कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या हमें? ए भाई एक मिनट, ये तीन गुणा दो कहाँ से हो गया? ये तब होता जब फैक्टोरियल दो होता, ये फैक्टोरियल वन है, सॉरी तीन आएगा। आंसर क्या आएगा, तीन। राधा सोनी आएगा जब आप रेगुलर क्लास में आओगी, ये भूल चूक से आ गई तो नहीं आएगा, रोज आना पड़ेगा, ठीक है। इसका आंसर कितना आएगा, तीन। हाँ अगर ये यहां पर फैक्टोरियल दो होता तो इसका आंसर कितना आता जानते हो?
हम कर क्या रहे हैं? फैक्टोरियल वन का मान तो वन ही होता है ना, इसलिए मैंने तीन का गुणा वन में कर दिया, तीन आ गया। अगर इसकी बात करें तो क्या होता, ये दो गुणे एक यानी तीन का घात दो मतलब नौ आता, ठीक है। अगर ये तीन ही रहता और घात इस पे फैक्टोरियल तीन रहती तो क्या आता, समझ लीजिए मैं कुछ एक्स्ट्रा बता दे रहा हूं, अच्छा रहेगा। तब मेरे भैया मेरे बाबू ये हो जाता तीन, और ये इसकी फैक्टोरियल का मान निकालना पहले ही सिखा दिया हूं, तो फैक्टोरियल तीन का मान छः होता है, तो जब तीन का घात आप छः करोगे तो कितना आएगा, करके देखो और बताओ, कुछ भी कर लो नौ आएगा लास्ट में, करके देखो। तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस, तिया इक्यासी, इक्यासी तिया दो सौ तिरालीस, फिर तीन से गुणा करोगे दो सौ तिरालीस में तो तीन त्रिका नौ, लास्ट में नौ आएगा। ओके, तो दिस इज द आंसर. और ठीक है, इसको हटाइए, अब कुछ और भी करते हैं कि यही करेंगे। अब देखिए, इसको कुछ समझना नहीं था ज्यादा इसमें, जो नहीं लिख पाए वो वीडियो को थोड़ा सा पीछे करेंगे चुपके से, बस आ जाएगा, लिख लेंगे। चलो इधर, पहली बात तो ये SUPER TET वालों को पढ़ाया जा रहा है, ये किच्ची बिच्ची जो एट वाले, सेवन वाले, नाइन वाले, टेन वाले जुड़े होंगे उनको समझने की जरूरत नहीं है इसको, ठीक है बच्चा। अगर तुम कक्षा एक से दस तक में हो तो भाग जाओ यहाँ से, ये तुम्हारे काम का नहीं है। कक्षा बारह में पहुंचोगे तब इसका काम लगेगा, उसके पहले काम नहीं तुम्हारा। चुप पे निकल लो यहाँ से। और अगर आप SUPER TET, TET, CTET वाले हैं तो आप थोड़ा सीरियस हो जाओ अब, क्योंकि अब आप बच्चे नहीं, बच्चे वाले होने वाले हो या हो गए हो। आइए देखिए, ये ठीक है, बाकी तो मैं लगभग हर चीज़ें इसमें बता ही दिया, अब बचा क्या है, एक और कर लो फिर इसी पे। अगर इसकी घात फैक्टोरियल चार हो जाए तब क्या होगा, तब कितना आएगा, देखो मैं बता दे रहा हूँ, सिंपल है। तीन है ना, तीन का घात फैक्टोरियल चार, भैया वो फैक्टोरियल चार का मान क्या आएगा मैं बहुत पहले बता चुका हूँ। हाँ, चार तिया बारह, चार तिया बारह दूना चौबीस, यानी तीन का घात कितना आया चौबीस। करके देख लो, गुड़ा उड़ा कर लो, कुछ भी कर लो तुम। इसमें एक तरीका और बताया गया था स्टार्टिंग में, अगर घात बड़ी हो तो फोर से भाग करोगे, घात में क्या करोगे, फोर से भाग करोगे अगर घात बड़ी हो तो। भैया हो चौबीस में चार से भाग कर लो बाबू, शेषफल जो आएगा, जो शेष आएगा वो इसकी घात बनती है। इसमें भाग करोगे शेषफल जीरो आएगा, और जब शेषफल जीरो आता है तो हमेशा उसको चार से बदल दिया जाता है।
हमेशा फोर से क्या करते हैं, रिप्लेस कर देते हैं, तो इसकी पावर हो जाएगी फाइनल में फोर। अगर आपने पीछे की छः क्लास देखा है तब इसको समझ पाओगे, नहीं देखा है तो फिर ऐसे शर्माओगे, लास्ट में किसी काम के नहीं रह जाओगे। इसलिए जा करके पीछे की छः क्लास देख लीजिए, फिर सातवीं में आइए। तो तीन तरीका नौ तरीक सत्ताईस तीन इक्यासी, इसका आंसर आएगा वन। बोलो आया समझ में? एक बार यस बोलिए सभी साथी, और सेशन को लाइक भी करना आपकी जिम्मेदारी है। क्यों भैया आ रहा समझ में ना बाबू? सबको आ रहा है ना? देखिए थोड़ा समझ में आए लेकिन आना चाहिए। मार्केट से तुम जा करके दस किलो सड़ा सेब खरीद लाओ, कोई मतलब नहीं, भले तुम दस ही रुपए का ला रहे हो, दस रुपए का दस किलो सड़ा सेब किसी काम का नहीं है। लेकिन अगला कोई बेवकूफ़ जाए पाँच सौ रुपए का केवल पाँच सेब ले आए और वो बढ़िया हो अच्छा हो, तो वो अच्छा काम किया है, लेकिन तुम गंदैला किए हो। क्यों? क्योंकि जो कुछ आया वो किसी काम का तो निकला ना, भले तुम सस्ते में ले आए हो, फालतू तो गया। वैसे इसमें अगर किसी के क्लास में तुम जा करके एक घंटा में हजार क्वेश्चन पढ़ लेते हो, समझ में तुम्हें कुछ नहीं आता तो कोई मतलब नहीं है। लेकिन मैं एक घंटा में तुम्हें दो ही क्वेश्चन अगर बता रहा हूँ, अगर वो दो समझ में आ रहा है तो इसका मतलब आप सही जा रहे हो। जिनका बेसिक कमजोर है ऊपर दिए गए नंबर पर संपर्क करें और जीरो लेवल वाला ज्वाइन करें PVR स्टडी ऐप में, बिल्कुल जीरो लेवल से। और एक बार जहां आपने जीरो लेवल देख लिया ना, पूरा का पूरा धुआं धुआं कर दोगे एकदम। तो ठीक है, ये समझ गए। इसमें मैंने एक नियम लिखाया है, नहीं लिखे हो का? लिख लो। जब घात चार फैक्टोरियल या उससे अधिक कुछ भी हो, यहाँ पे नोट लिखो, नोट लिखो, ये जरूरी है। जब घात चार फैक्टोरियल या उससे अधिक कुछ भी हो, अभी मैं सामने से हट जाऊंगा, टेंशन मत लेना, हट जाऊंगा अभी। तो घात हमेशा चार से पूर्णतः विभक्त होगी। घात हमेशा चार से विभक्त होगी। और जब घात हमेशा चार से विभक्त होगी तो क्या होगा? मतलब शेषफल शून्य आएगा। यानी शेषफल अगर शून्य आएगा तो सिंपल सी बात है उसको चार से बदल दिया जाएगा। तो ऐसे मान लो कि अगर कोई भी ऐसा नंबर दिया गया है जिसकी जो घात है वो क्या है, चार फैक्टोरियल या उससे अधिक है, ठीक है, तो हमेशा मान लो कि उसका आंसर जो आएगा इकाई अंक की घात चार आएगा। ठीक है, आ, तो इसमें कुछ क्वेश्चन दिखाएं आपको, कर लोगे ना, लेकिन अब टाइम ज़्यादा हो रहा है। इसको लिख लीजिए, इस पे हम आगे अगली क्लास में बेहतरीन डिस्कशन कर देंगे, बेहतर समझ में आ जाएगा। थ्री मंथ के लिए पूरा कोर्स मिल जाएगा, व्हाट्सएप पे डाउट वगैरह भी क्लियर किए जाएंगे, बहुत सारी फैसिलिटी मिलेगी, मैथ सिखाने की पूरी जिम्मेदारी। लेकिन याद रहे, अगर आपको ये नहीं लेना सिक्स नाइन नाइन तो निवेदन है कि ना करें। यूट्यूब पे मैं फ्री पढ़ाता हूँ, पढ़ते रहो, बिल्कुल प्यार से पढ़ते रहो, एकदम फ्री। चलते हैं फिर, थैंक यू।